Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम BPCS-187 जो ये हमारा सब्जेक्ट कोड है, मानव संसाधनों का प्रबंधन नाम से ये हमारा कोर्स है। तो आज हम इस वाले एग्ज़ाम का जो हमारा पेपर हुआ था ये जून 2023 को, तो आज हम इसका इस वाले वीडियो में सॉल्यूशन करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो ये वाला हमारा एग्ज़ाम होता है ये टोटल 50 मार्क्स का होता है और टाइमिंग हमारी दो घंटे की हमको मिलती है। वही इस वाले पेपर में भी दो भाग दिए गए हैं, भाग ए और क होगा। इसके अलावा मतलब हर पार्ट में से आपको कोई भी दो क्वेश्चन मतलब अटेम्प्ट करना यहाँ पे अनिवार्य है। इसके अलावा हमको यहाँ पे टोटल पाँच क्वेश्चंस करने हैं एग्ज़ाम में, और जो मतलब हर एक क्वेश्चन के लिए हमको 300 वर्ड्स लिखने हैं, मतलब हमको 300 वर्ड्स यहाँ पे लिमिट्स दे रखी है क्वेश्चंस के लिए, तो इसके अकॉर्डिंग ही हमको लिखना है। तो देखिए, हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से अपना क्वेश्चन पेपर। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, रणनीतिक मानव संसाधन प्रबंधन को परिभाषित कीजिए और मानव संसाधन प्रबंधन के कार्यों की चर्चा कीजिए। तो यहाँ पे भी दो क्वेश्चनों को ऐड किया गया है। जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, देखिए कि रणनीतिक मानव संसाधन प्रबंधन क्या होता है, ये हमारा थ्री मार्क्स का है। और जो मानव संसाधन प्रबंधन के कार्य है, ये वाला जो क्वेश्चन है ये हमारा सेवन मार्क्स का है। तो मतलब इस प्रकार जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है टोटल टेन मार्क्स का है। तो देखिए मैं आपको कराती हूँ इसका आंसर अभी। देखिए, यदि हम बात करें रणनीतिक मानव संसाधन प्रबंधन की, तो मतलब ये क्या होता है, ये मतलब जो भी मतलब रणनीतियाँ होती हैं या हमारे लक्ष्य होते हैं या कार्य होते हैं जो भी मानव करता है अपने संगठन के लिए, मतलब उसमें ये हेल्प करता है हमारी। ये मतलब एक युक्ति होती है जो इंसान को प्रेरित करती है, मानव संसाधन को ये प्रेरित करती है किसी भी प्रबंधन से रिलेटेड। तो ये होता है रणनीतिक मानव संसाधन प्रबंधन। इसके अलावा आप यहाँ से इसको रीड कर सकते हो कंप्लीट पूरा, तो आपको यहाँ से हेल्प मिल जाएगी। इसके अलावा आप देखिए, यदि हम बात करें मानव संसाधन प्रबंधन के कार्य की, तो जो मानव संसाधन प्रबंधन होता है वो बहुत सारे कार्य करता है, जैसे कि नियोजन करना, मतलब कि योजना बनाना, या फिर जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको नियुक्त करना, विकास करना, मतलब बहुत सारे कार्य करता है जिनको अभी हम एक एक करके करेंगे। तो इसमें सबसे पहले है मानव संसाधन नियोजन, मतलब कि योजना बनाना, कि जो मानव संसाधन जो प्रबंधन होता है, जो ये मैनेजमेंट होती है, ये मतलब कार्य करती है, ये योजना बनाती है ताकि अच्छे से काम किया जा सके। इसके अलावा देखिए यहाँ पे सेकंड जो इसका कार्य है वो क्या है, सेकंड यहाँ पे दिया गया है कार्य विश्लेषण, कि जो कार्य किया जा रहा है उसका विश्लेषण करके ये हमको बताते हैं कि कार्य अच्छे से हो रहा है या नहीं हो रहा है। थर्ड है भर्ती चयन करने, मतलब मतलब कि ये ज्वाइनिंग कराते हैं, सिलेक्ट करते हैं, फिर उनको जॉब पे अपॉइंट कर लेते हैं। ये सारे काम भी हमारे मानव संसाधन प्रबंधन का ही होता है। इसके अलावा नेक्स्ट है प्रेरण एवं अनुस्थापन, मतलब कि ये प्रेरणा प्रेरणा देते हैं अपने कर्मचारियों को ताकि वे अपने कार्य को कार्य को अच्छे से कर सकें, बल्कि सारी गतिविधियों को वो अच्छे से पूरा कर सके। नेक्स्ट स्टेप पर प्रशिक्षण एवं विकास, ये ट्रेनिंग भी देते हैं और डेवलपमेंट के लिए भी ये बात करते हैं। इसके अलावा देखिए ये निष्पादन मूल्यांकन भी करते हैं, जिससे जिससे पता चल जाता है कि जो मानव संसाधन यहाँ पे काम कर रहे हैं या जो एम्प्लॉयज़ यहाँ पे काम कर रहे हैं, क्या वो अपने काम को अच्छे से कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट है श्रम संबंध, मतलब जो भी मतलब जो लेबर से रिलेटेड जो भी काम होंगे या फिर जो काम मतलब किस प्रकार से कौन व्यक्ति क्या काम करेगा, क्या क्या वहाँ पे शिकायतें आ रही हैं, क्या क्या वहाँ पे मतलब प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, तो उन सब की जिम्मेवारी भी मानव संसाधन प्रबंधन की ही होती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे दो पॉइंट्स और हैं, क्षतिपूर्ति एवं हितलाभ और रिकॉर्ड रखना, और लास्ट है मानव संबंध। तो जो मतलब क्षतिपूर्ति मतलब जितने भी नुकसान हो रहा है या फिर प्रॉफिट हो रहा है, तो उन सब की जो जवाबदेही होती है वो इसी प्रबंधन की होती है। नेक्स्ट है रिकॉर्ड रखना, मतलब जब ये सारे काम यही देखेगा तो रिकॉर्ड भी मतलब इनके पास रहेगा, ये तो मतलब साधारण सी बात है। तो ये जो मानव संसाधन प्रबंधन होता है ये रिकॉर्ड को भी मेंटेन करके रखता है। इसके अलावा नेक्स्ट है मानव संबंध, मतलब ये रिलेशंस बताता है कि मानव के क्या रिलेशंस है उसके संगठन के साथ, या कैसे मतलब संगठन जवाबदेही है मानव के प्रति, मतलब ये सारी चीज़ें बताता है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे अपना क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा ये है, संगठन में यौन उत्पीड़न का वर्णन कीजिए कि क्या होता है यौन उत्पीड़न और यौन उत्पीड़न को रोकने के उपायों की व्याख्या करनी है हमको। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। देखिए तो देखिए यौन उत्पीड़न क्या होता है, ये एक तरह की धमकी होती है, दबाव होता है, ज़बरदस्ती होती है, धमकाना होता है। और ये पूर्व मतलब किसी भी कर्मचारी को ये लिंग के आधार पर यहाँ पे उसको मतलब कि डराया जाता है, धमकाया जाता है, ये होता है यौन उत्पीड़न। इसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं और आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा देखिए तो हम बात करें बात करें यहाँ पे यौन उत्पीड़न को रोकने के उपायों की, तो यहाँ पे उपाय दिए गए हैं। देखिए जैसे कि मतलब बहुत सारे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से मतलब ये काम होते हैं किसी भी संगठन में। तो यहाँ पे मतलब उसको रोकने के उपाय दिए गए हैं, मतलब जो कर्मचारी है वो अपने आप को यहाँ से ठीक से रख सके, इसी वजह से उनका आप यहाँ से पढ़ सकते हो। इसके अलावा भी कुछ कानून भी बनाए गए हैं यौन उत्पीड़न को लेके, देखिए जिससे कि जो मतलब कर्मचारी होते हैं वो अपने आप को सेफ रख पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे कि धारा दो सौ चौरासी भी है, धारा तीन सौ चौवन भी बनाई गई है, धारा पाँच सौ छः भी बनाई गई है, और ये एक मतलब ये अधिनियम भी लाया गया था, महिलाओं का अश्लील प्रतिनिधित्व अधिनियम, जो कि 1987 में लाया गया था। तो मतलब ये यहाँ पे बहुत सारे तरीके मतलब गवर्नमेंट ने स्टार्ट किए हैं जिनकी वजह से यौन उत्पीड़न को रोका जा सके। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन था, आप इसको रीड कर लेना। अब हम करेंगे अपना क्वेश्चन नंबर थ्री, जो कि देखिए क्या है कि कार्य विश्लेषण जानकारी एकत्र करने की विभिन्न विधियों की व्याख्या कीजिए कि कौन कौन सी विधियाँ होती हैं जिन जिनकी वजह से हम अपनी जानकारियों को इकट्ठा कर सकते हैं। तो इसके बारे में हमारा ये क्वेश्चन है। देखिए, यदि हम बात करें कार्य विश्लेषण जानकारी एकत्र करने की विधियाँ, तो देखिए ये विधियाँ हैं टोटल। हम बात करें सबसे पहले वर्तमान जानकारी, साक्षात्कार, सर्वेक्षण, अवलोकन, कार्य सूचना, भागीदारी और कार्य डायरी। ये मतलब यहाँ पे टोटल सात तरीके बताए गए हैं जिनके, जिनका यूज़ करके हम जानकारी को इकट्ठा कर सकते हैं, जिनको अभी मैं कराती हूँ आपको। देखिए देखिए इसमें फर्स्ट है हमारा अवलोकन। तो मतलब कि अवलोकन में आप सबको पता है अवलोकन होता है किसी मतलब कर्मी को देखना, उसकी जांच करना, उसकी पड़ताल करना कि वो अच्छे से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, हर इन्फॉर्मेशन को डीपली मतलब प्राप्त करना। तो ये था अवलोकन। इसके अलावा सेकंड है साक्षात्कार, मतलब कि इन, इंटरव्यू लेना, मतलब जो मतलब जो काम करने वाला होता है उसकी बातों से पता चल जाता है कि उसको अपने काम की नॉलेज है या नहीं है, तो उसके रिगार्डिंग ही इंटरव्यू लिया जाता है। उसके अलावा, इसके अलावा देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है सर्वेक्षण, मतलब कि यहाँ पे उसका मतलब अच्छे से मतलब उसके बारे में यहाँ पे भी जा, जा, जाँच पड़ताल की जाती है कि मतलब वो मतलब किस तरीके से वो काम कर रहा है, किस तरीके से काम नहीं कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए मतलब इस विधि का फ़ायदा फ़ायदा क्या है कि मतलब यहाँ पे अच्छा डाटा मिल जाता है हमको, और जो मतलब लागत भी यहाँ पे प्रभावी हो रहती है, और यहाँ पे टाइम भी कम लगता है इस वाली विधि का यूज़ करने में। तो ये हो गई हमारी सर्वेक्षण विधि। नेक्स्ट यहाँ पे कार्य डायरी, मतलब कार्य विश्लेषण जो का मतलब यदि हम उसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हम करिए जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो काम करने वाले कर्मचारी होते हैं, उन उनको एक मतलब दैनिक डायरी लिखने के लिए उनको मतलब कहा जाना चाहिए, जिसका यूज़ करके हम वहाँ से भी हम जानकारी को ले सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे भागीदारी, मतलब कि हम हम उनको इंक्लूड कर दें मतलब कि अपने संगठन से रिलेटेड, तो मतलब वो भी अपनी भागीदारी निभाएंगे और अपनी जानकारी हमको दे देंगे। इसके अलावा है वर्तमान आंकड़े, मतलब जो भी हमारे पास आंकड़े हैं, डाटा है, उनका उपयोग करके ही हम अपनी जानकारी को ले लें। तो यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन नंबर दो पूरा हो जाता है, जिसमें कि हमने यहाँ पे सारे मतलब तरीके जान लिए। टोटल सात तरीके मैंने आपको बताए थे कि जिनका यूज़ करके हम जानकारी को इकट्ठा कर सकते हैं, कार्य विश्लेषण से संबंधित जानकारी को इकट्ठा कर सकते हैं हम इन सारी विधियों का यूज़ करके। अब हम करेंगे अपना क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। देखिए जो क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्थ है वो क्या है कि चयन की तकनीकों का वर्णन कीजिए। कि जब हम बात करते हैं सिलेक्शन की तो हम किन किन तरीकों का हम यूज़ करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है पूछा गया है हमसे।
तो देखिए, यदि हम चयन की तकनीकों की बात करें तो इसमें जो सबसे पहला वो है रिज्यूम, सारव्रत। मतलब जो एम्प्लॉयज़ होता है वो अपने बारे में एक रिज्यूम बना के लाता है। सबको पता होगा रिज्यूम क्या होता है, इसको सारव्रत बोला बोला जा सकता है। मतलब जो जो यहाँ पे जो कैंडिडेट होता है वो अपने बारे में, अपने एजुकेशन के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में, अपने लाइफ के बारे में वो सब कुछ इसमें इसमें मेंशन करके ले आता है और मतलब उसके आधार पे ही सिलेक्शन हो हो जाते हैं कई बार, क्योंकि उसकी एजुकेशन देख के। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो है साक्षात्कार, मतलब इंटरव्यू लिया लिया जाता है और उसके लिए इनके बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि एक तो सर संरचित साक्षात्कार होता है, असंरचित साक्षात्कार होता है। इसके अलावा फ़ोन पे भी इंटरव्यू लिया जा सकता है, मतलब अकेले अकेले इंसान का भी इंटरव्यू लिया जा सकता जा सकता है। मतलब कि बहुत सारे तरीके होते हैं जिनका यूज़ करके मतलब कि इंटरव्यू लिया जा सकता है। देखिए यहाँ पे बहुत तरीके बताए गए हैं, जैसे कि आ, मतलब ग्रुप ग्रुप इंटरव्यू भी होता है, इसके अलावा आभासी इंटरव्यू भी होता है, मतलब बहुत सारे इंटरव्यू के तरीके यहाँ पे दिखाए गए हैं। इसके अलावा देखिए जो इसमें जो लास्ट टॉपिक है वो है साइकोमेट्रिक टेस्ट, मतलब कि मनो मनोमितिक परीक्षण होता है, जो ये सब ये सबसे पुराना और मतलब बहुत ही चुनौतीपूर्ण ये एक विधि होती है जिसमें मनोवैज्ञानिक तरीके से मूल्यांकन किया जाता है सभी आयामों का, मतलब इसको कहते हैं मेंटल मेजरमेंट। मनोमितिक जो ये साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है इसको मानसिक मापन भी कहा जाता है। इसमें बहुत सारी चीज़ों के मतलब वो किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है, जैसे कि उसकी योग्यता या उसकी अभिवृत्ति, उसका व्यक्तिगत व्यक्तित्व आकलन भी किया जाता है। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा मतलब कि बहुत सारे तरीके होते हैं जिसका यूज़ करके इंसान का साइकोमेट्रिक टेस्ट किया जाता है। तो ये हमने क्वेश्चन पूरा कर लिया है यहाँ पे, अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ से हमारा भाग ब स्टार्ट हो जाता है, जिसका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, ऑन द जॉब और ऑफ द जॉब परीक्षण पद्धति का वर्णन कीजिए कि क्या होता है ऑन द जॉब और ऑफ द जॉब, इसके बारे में हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए यदि हम बात करें ऑन द जॉब की पहले, तो जो ऑन द जॉब होता है ये विद्या बहुत ही फेमस है और बिल्कुल मतलब बुनियादी कौशल प्रशिक्षण इनमें दिया जाता है और सबसे इस्तेमाल की जाने वाली सबसे मेन विधि है ये ऑन द जॉब. इससे मतलब क्या होता है, जो मतलब नियमित रूप से मतलब daily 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 routine time में जो मतलब जो व्यक्ति है वो अपने जॉब पे आएगा और उस उसी दौरान उसको स्किल्स सिखाए जाते हैं ताकि वो अच्छे से मतलब कि अपना मतलब अपना बेस्ट दे दे दे, दे सके अपने संगठन को लेके। इसके अलावा देखिए इसमें बहुत सारे मतलब यहाँ पे और विधियाँ भी हैं ऑन द जॉब में, जैसे कि जॉब रोटेशन हो गया, कोचिंग हो गई, या जॉब इंस्ट्रक्शंस टेक्निक्स का यूज़ किया जाए, या फिर टीम को सौंपा गया कार्य है। ये यहाँ पे मतलब ये इस विधि के सब पॉइंट्स हैं, या इसकी अन्य विधियाँ हैं, ये उपविधियाँ भी हम इनको बोल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे नेक्स्ट है ऑफ द जॉब ट्रेनिंग. इसमें क्या होता है कि जो व्यक्ति होता है उसको नौकरी से अलग रखा जाता है और उसके मतलब उसको उसके बाद ही वहाँ से संबंधित जानकारी उसको सिखाई जाती है। तब यहाँ पे वो जो इंसान होता है वो परेशान नहीं रहता है अपनी नौकरी को लेके या फिर अपनी नीड्स को लेके, बल्कि उसको ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो अच्छे से सीख सके और अपनी संगठन को लेके वो अच्छा काम कर सके। इसके अलावा देखिए ऑफ द जॉब में भी बहुत सारे मतलब यहाँ पे ट्रेनिंग के पार्ट्स दिखाए गए हैं जिनको आप यहाँ से देख सकते हो, जैसे कि केस स्टडी हो गया, घटना विधि होगी, भूमिका निभाना हो गया, इसके अलावा सम्मेलन व चर्चा, मतलब आप इनको यहाँ से सारों को आप यहाँ से पढ़ सकते हो। तो ये क्वेश्चन भी हमारे पूरा हो जाता है। इसके अलावा देखेंगे अभी हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है हमारा जीवन वृत्त प्रबंधन के बारे में। ये क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, जीवन वृत्त प्रबंधन की अवधारणा की व्याख्या कीजिए कि क्या होता है जीवन वृत्ति प्रबंधन, ये बताना है। उसके अलावा जीवन वृत्ति को बढ़ा दे बढ़ावा देने के लिए विभिन्न संगठनात्मक पहलुओं की व्याख्या कीजिए। तो मतलब यहाँ इस पार्ट क्वेश्चन को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले इसमें है जीवन वृत्ति प्रबंधन की अवधारणा। देखिए यदि हम बात करें जीवन वृत्ति प्रबंधन की, तो ये देखिए जो जीवन वृत्ति प्रबंधन होती है ये कर्मचारियों की जीवन वृत्ति मतलब कि जो उनका कैरियर होता है उनकी योजनाओं को पूर्ण करने के लिए ये उनकी नीड्स जो मतलब या फिर वो स्टेप्स उठाते हैं अपने जीवन को मतलब अपने कैरियर को बनाने के लिए, तो उन सबको ही इसमें समझाया जाता है, उन सबको ही इसमें ऐड किया जाता है जीवन वृत्ति प्रबंधन में। तो एक मैनेजमेंट होती है जो कैरियर को लेके होती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे यहाँ से अभी आप इसको पढ़ सकते हो कि जो जीवन वृत्ति प्रबंधन होता है वो कर्मचारियों को उनके कौशल और क्षमता पर ध्यान केंद्रित करने करने के लिए उनमें अच्छी समझ विकसित करता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे यदि हम बात करें जीवन वृत्ति विकास की, तो जीवन वृत्ति विकास वही कि कैरियर डेवलपमेंट कैसे करेंगे वही होता है हमारा, आप इसको यहाँ से पढ़ सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारी मतलब पहल या फिर मतलब इस कदम उठाए गए हैं जो जीवन वृत्ति विकास को अच्छे से चलाने के लिए। तो उसमें फर्स्ट है जीवन वृत्ति नियोजन पर कार्यशालाएं। इसके अलावा जीवन वृत्ति संबंधी परामर्श भी दिए जाते हैं या मेंटरिंग की जाती है या विश्राम के लिए प्रावधान बनाए जाते हैं। इसके अलावा देखिए व्यक्तिगत विकास योजनाएँ भी होती हैं या जीवन वृत्ति वर्कशीट्स वगैरह भी दी जाती हैं या जीवन वृत्ति नेटवर्किंग भी की जाती है। तो ये सारे टाइप्स होती हैं जिनका यूज़ करके जीवन वृत्ति प्रबंधन को या जीवन वृत्ति विकास को अच्छे से मतलब कि इन्हेंस किया गया है, उसको अच्छे से बढ़ाया गया है। तो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है अपने ये वाला क्वेश्चन भी। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये क्वेश्चन नंबर सेवन है, देखिए। निष्पादन मूल्यांकन की प्रक्रिया और तरीकों का वर्णन कीजिए। जो पहले तो हमको बतानी है निष्पादन मूल्यांकन की प्रक्रिया क्या होती है, जो कि पाँच नंबर का है। उसके बाद तरीके भी बताने हैं तो वो भी हमारा पाँच नंबर का है। इस क्वेश्चन को भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। यदि हम बात करें निष्पादन मूल्यांकन की प्रक्रिया की तो देखिए उसमें मतलब यहाँ पे दिखाया गया है कि किन तरीकों का यूज़ करके हम निष्पादन मूल्यांकन के प्रोसेस को हम पूरा करते हैं। तो इसमें फ़र्स्ट चरण जो हमारा है वो देखिए ये है, प्रदर्शन कारकों का चयन करना और प्राप्त किए गए जाने वाले मानकों की स्थापना करना। तो ये इसमें हमारा फ़र्स्ट स्टेप है। इसके अलावा देखिए सेकंड इसमें क्या है कि निष्पादन मूल्यांकन के लिए अवधि निर्धारण करना, कि मतलब टाइम पीरियड को यहाँ पे मतलब कि एक्यूरेट कर लिया जाता है या उसको निर्धारित कर लिया जाता है कि कितना टाइम इस काम में लगेगा। नेक्स्ट है निष्पादन मूल्यांकन के लिए विधि का चयन करना कि कौन सी विधि का यूज़ हम करेंगे निष्पादन मूल्यांकन करने के लिए। नेक्स्ट है चरण नंबर चार, कर्मचारियों के प्रदर्शन को माप मा, मा, मापना है यहाँ पे। उसके बाद कर्म चरण नंबर पाँच क्या है, निष्पादन मूल्यांकन या प्रतिक्रिया देने के परिणामों का संचार करेंगे। और जो लास्ट स्टेप है वो ये है, निष्पादन मूल्यांकन के परिणामों का हम अनुप्रयोग करेंगे या फिर उसको हम यूज़ करेंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पे निष्पादन मूल्यांकन के तरीके भी बताए गए हैं, जिसमें कि फर्स्ट यहाँ पे पारंपरिक तरीके हैं और पारंपरिक तरीके भी बहुत सारे होते हैं। देखिए जैसे कि सीधी रैंकिंग विधि हो गई, मतलब कि डायरेक्ट रैंक दे दे दी जाती है। इसके अलावा देखिए युग्मित तुलना विधि होती है, मतलब कि कंपैरिजन करके देखा जाता है या फिर व्यक्ति से व्यक्ति की तुलना की जाती है, ग्रेडिंग दी जाती है। इसके अलावा केंद्रित विकल्प विवरण विधि का भी यूज़ किया जाता है, जाँच सूचियाँ भी होती हैं, स्वतंत्र रूप निबंध विधि भी होती है। मतलब बहुत सारे तरीके होते हैं जिनका यूज़ करके हम निष्पादन मूल्यांकन कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे कुछ आधुनिक विधियाँ भी बताई गई हैं, जैसे कि आकलन केंद्र हो गए या 360 डिग्री निष्पादन मूल्यांकन हो गया। मतलब यहाँ पे देखिए इसके अलावा भी और भी हैं यहाँ पे, जैसे कि उद्देश्य द्वारा प्रबंधन हो गया है या फिर बिहेवियर अंकड़ रेटिंग स्केल हो गया। तो मतलब कि ये यहाँ पे बहुत सारे तरीके दिखाए गए हैं जिनका यूज़ करके हम निष्पादन मूल्यांकन कर सकते हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। मैंने आपको आपको यहाँ पे सॉल्यूशन दिया है इन सारे आंसर्स का। अब हम करेंगे अपना लास्ट क्वेश्चन इस वाले एग्ज़ाम का। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो ये है, कार्यस्थल के खतरों और उनको रोकने के तरीकों का वर्णन कीजिए कि कौन कौन से कार्यस्थल के खतरे होते हैं और उनको हम किस प्रकार रोकेंगे, इसके बारे में ही हमसे पूछा गया है इस वाले क्वेश्चन में। देखिए तो देखिए कार्यस्थल के खतरे और उनको रोकने के उपाय। मतलब बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि मशीनरी हो गई या जो उपकरण अच्छे नहीं हैं, जो वायर्स वगैरह है वो अच्छे से काम नहीं कर रही है। मतलब बहुत सारे तरीके होते हैं जो जिनकी वजह से काम रुक जाता है या फिर कार्यस्थल पर खत, खतरों की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। तो किसी यहाँ पे फ़र्स्ट दिखाया गया तनाव और बर्नआउट। मतलब कि जो कर्मचारी होते हैं, यदि वो तनाव में हैं तो अच्छा काम नहीं कर पाएँगे और हो सकता है कि मतलब वो स्ट्रेस में चल रहे हैं तो वो वो किसी खतरे में पड़ जाएँ या फिर उनके वो उन्हें किसी खतरे का सामना करना पड़े, ऐसा भी हो सकता है। इसके बाद देखिए सेकंड है अवसाद। अवसाद क्या होता है? मतलब ये अवसाद भी एक फीलिंग होती है जिसमें इंसान जो होता है वो नेगेटिविटी की तरफ़ ज़्यादा मतलब ज़्यादा उसका झुकाव हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा वो अवसाद को फील करता है। यदि ऐसा होता है तो भी मतलब कि कार्यस्थल पर खतरों खतरों की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पे नेक्स्ट है कार्यस्थल धूम्रपान। यदि जो पर्सन है, यदि वो मतलब स्मोकिंग कर रहा है अपने वर्किंग प्लेस पे तो ये भी एक डेंजरस वहाँ पे साबित हो हो सकता है। यदि आप मानिए मतलब कोई बंदा मतलब वहाँ पे काम कर रहा है जहाँ पे मतलब सीएनजी वगैरह या एलपीजी वगैरह का काम चल रहा है, यदि वहाँ पे स्मोकिंग कर रहा है तो मतलब it it means क्या है कि वो बहुत बड़े खतरे को वहाँ पे बुलावा दे रहा है। तो मतलब हर चीज़ का वहाँ पे ध्यान रखना पड़ता है। इसके अलावा नेक्स्ट है कार्यस्थल पर मादक द्रव्यों का उपयोग। यदि यदि कोई मतलब ड्रिंकिंग करके आ रहा है अपने वर्क प्लेस पे तो that means क्या है कि मतलब वो तो खतरा वहाँ पे कुछ ना कुछ तो होने वाला ही है। भाई आपस में लड़ाई भी हो सकती है, वो अच्छे से काम ना कर रहा हो, मशीन जो यदि वो मशीन्स पे काम कर रहा है तो मतलब उसके हाथ पैर मशीन में आ जाए, मतलब ऐसे बहुत सारे खतरे होते हैं जिन जिसका उस इंसान को सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा देखिए ये संचयी आघात विकार भी हो सकता है या फिर कंप्यूटर वर्क स्टेशन से संबंधित मुद्दे भी हो हो सकते हैं। इसके अलावा भी देखिए यहाँ पे एक और दिखाया गया कि कार्यस्थल पर हिंसा। यदि आपस में मतलब जो कर्मचारी है वो आपस में काम अच्छे से नहीं कर रहे हैं, वो आपस में मिलजुल कर नहीं रह रहे हैं तो इस वजह से भी मतलब वहाँ पे लड़ाई मारपीट वगैरह हो सकती है कार्यस्थल पर, वर्क प्लेस पर। तो इसकी वजह से मतलब प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है और कार्यस्थल पर खतरे मतलब हम खतरे हमको देखने को मिल सकते हैं। तो मतलब इन सबसे इन सबको रोकेंगे कैसे हम कि भाई तनाव को दूर करें, कार्यस्थल पे हिंसा ना करें। इसके अलावा जो स्मोकिंग वगैरह, ड्रिंकिंग वगैरह मतलब अलाउड ना हो वह वर्क प्लेस पर जो इंसान है जो काम कर रहा है वो मतलब इन सभी चीज़ों से दूर बच के रहे और इन सब चीज़ों को यूज़ करके वो अपने वर्क प्लेस पे ना आए। इसके अलावा भी मतलब मैंने आपको भी बताए थे मतलब बहुत सारे तरीके होते हैं जिनका यूज़ करके हम इन सबसे बच सकते हैं। इसके अलावा भी देखिए मैंने आपको आपको सब कुछ बता दिया है और आप इसको एक बार पढ़ भी सकते हो अच्छे से यदि आपको डीपली यदि आपको पढ़ना है इसके बारे में तो। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा करा दिया है ये हमारा क्वेश्चन पेपर।
तो देखिए, आज हमने किया है यहाँ पे B P C S one eighty seven का जून 2023 का ये हमने क्वेश्चन पेपर पूरा कर लिया है। ये मैंने यहाँ पे आप उसका पूरा सॉल्यूशन करा करा दिया है। तो आप यहाँ पे पीडीएफ की तरफ ध्यान ना देखिए कि पीडीएफ अच्छी नहीं बनी हुई है या फिर आप क्लियर नहीं है, या फिर मतलब मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है यहाँ पे, अपने पूरे एफर्ट्स डाले मैंने यहाँ पे, ताकि मैं यहाँ पे आपको अच्छे से मतलब यहाँ पे हर क्वेश्चंस का आपको सॉल्यूशन दे सकूँ, ताकि आप इसको अच्छे से जान सको और आप इन सब सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को आप यहाँ से ही प्राप्त कर सको। तो यदि आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है, आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, लाइक करें, और यदि आपको कोई प्रॉब्लम है, यदि आप कोई चेंज चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करें और हमारे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thanks everyone, thanks for watching.